हम लोगों ने कांग्रेस तो पढ़ा, कांग्रेस का अधिवेशन भी पढ़ा है ना। अब जो दूसरा टॉपिक बनता है वो कांग्रेस का उदारवादी चरण है, ठीक है। कांग्रेस का उदारवादी चरण कब से कब तक? अठारह सौ पचासी कांग्रेस की स्थापना से लेकर उन्नीस सौ पाँच तक, लगभग बीस वर्षों तक के काल को जो कहा जाता है वो मॉडरेट फेज कहा जाता है, उदारवादी चरण कहा जाता है, ध्यान रखिएगा। तब सबसे पहला प्रश्न यह बनता है कि उदारवादी कौन, यानी कौन से ऐसे नेता हैं जिनको हम उदारवादी कहें। तो प्रारंभिक दौर में जो भी कांग्रेस के मेंबर थे लगभग सभी उदारवादी ही थे, ठीक है। आप गोपाल कृष्ण गोखले, दादा भाई नौरोजी, एस एन बनर्जी, फिरोज शाह मेहता, बदरुद्दीन तैयबजी, के टी तेलंग, ठीक है, आनंद मोहन बोस, जितने आप नेता का नाम सुनते हैं ये सारे के सारे उदारवादी नेता ही हैं, ठीक है। लेकिन मैंने तीन के बारे में लिखा है, गोपाल कृष्ण गोखले, दादा भाई नौरोजी और सुरेंद्रनाथ बनर्जी, इसलिए कि इनकी ये तो संस्थापक मेंबर भी है। दूसरा, इनके कुछ ऑर्गेनाइजेशन भी काफी पॉपुलर हुए, इनके पत्र, इनके लिटरेचर भी काफी पॉपुलर हुए, या इनकी कुछ उपाधियां हैं जिस नाम से ये जाने जाते हैं। इसलिए कभी कभी आप देखेंगे प्रीलिम पॉइंट ऑफ व्यू से ये जानना जरूरी होता है और यहां से क्वेश्चन बनता भी है, ठीक है। तो <clears throat> अगर हम देखें किसको, गोपाल कृष्ण गोखले। गोपाल कृष्ण गोखले के बारे में आप जानते होंगे कि ये क्या है, ये शिक्षाविद भी हैं, ये राजनीतिज्ञ भी हैं, ठीक है, ये समाज सुधारक भी हैं। इनकी एक संस्था काफी पॉपुलर हुई, सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी, है ना। इनकी काफी पॉपुलर संस्था है क्या, सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी। आप ये भी जानते होंगे कि ये महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु थे। महात्मा गांधी ने एक पुस्तक की रचना की थी, इस पुस्तक का नाम था धर्मात्मा गुरु। और ये पुस्तक किस भाषा में थी? गुजराती भाषा में थी। ये गुजराती भाषा में लिखी गई पुस्तक है जिसे समर्पित किया था गांधी जी ने गोपाल कृष्ण गोखले को। यह भी ध्यान रखिएगा कि गोपाल कृष्ण गोखले ने एक पत्र का संपादन किया था, उसका नाम था द हितवाद। ये सब छोटी छोटी चीज है लेकिन ध्यान में रखने की जरूरत है, कभी कभी क्वेश्चन बनता है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट जो आपके हैं S N Banerjee. S N Banerjee Bengal में काफी लोकप्रिय हुए, बिना ताज के बादशाह के नाम से काफी लोकप्रिय हुए। एस एन बनर्जी ने आई सी एस की परीक्षा पास की थी और बाद में इन्हें बर्खास्त कर दिया गया। बर्खास्त किया गया तो आपने नाम सुना होगा, इन्होंने एक संस्था को स्थापित किया था जिसका नाम था इंडियन एसोसिएशन, अठारह सौ छिहत्तर में स्थापित किया।
इस संस्था के माध्यम से मतलब इन्होंने क्या किया, सिविल सर्विसेज आंदोलन चलाया। सिविल सर्विसेज आंदोलन किस मुद्दे पे? सेवा के भारतीयकरण के मुद्दे पे, है ना। सिविल सेवा परीक्षा ब्रिटेन में और भारत में एक साथ हो, इस मुद्दे पे, या न्यूनतम उम्र सीमा को बढ़ाई जाए, इस मुद्दे पे इन्होंने आंदोलन किया। इल्बर्ट बिल विवाद के समर्थन में आंदोलन किया, या वर्नाकुलर प्रेस एक्ट के विरोध में आंदोलन किया। कहा जाता है कि इनकी ये जो संस्था थी ये कांग्रेस की पूर्वगामी संस्था थी। इन्होंने ही पहल किया था अखिल भारतीय स्तर पे एक मीटिंग का आयोजन हो, एक सम्मेलन का आयोजन हो। उद्देश्य क्या था? उद्देश्य था एक अखिल भारतीय पॉलिटिकल मंच की स्थापना करना, ठीक है। इन्होंने भी एक पत्र का संपादन किया जिसका नाम क्या था? <clears throat> द बंगाली, ठीक है। और इनका एक लेख काफी पॉपुलर हुआ बंगाल विभाजन के मुद्दे पे, जिसका नाम था बंगाल विभाजन, ध्यान रखिएगा। तीसरे जो पर्सनालिटी है उनका नाम है Dada Bhai Naoroji, grand old man of India के नाम से पॉपुलर हुए। दादा भाई नौरोजी कांग्रेस के फाउंडर मेंबर हैं। ये शिक्षक भी थे, कपास के व्यापारी भी थे, राजनीतिज्ञ भी थे। इनका जो पत्र था वो क्या था? रस्त गोफ्तार, ठीक है। आपने ये भी सुना होगा इन्होंने एक संस्था की स्थापना की थी, कहां? ब्रिटेन में, ईस्ट इंडिया एसोसिएशन। यानी वहां जो भारतीय थे उनमें जागरूकता लाने के लिए, भारतीय समस्याओं से ब्रिटिश आवाम को वाकिफ करवाने के लिए, ठीक है। इन्होंने ही सर्वप्रथम डेन ऑफ वेल्थ का सिद्धांत दिया। इन्होंने बताया कि हर स्तर पर भारतीयों को गरीब बनाया जा रहा है। इनकी एक पुस्तक सामने आई जिसका नाम था poverty and un British rule in India. एक बार सिविल सर्विसेज में क्वेश्चन भी पूछा था, अनब्रिटिश शब्द का इस्तेमाल किसने किया? किसने किया? दादा भाई नौरोजी ने किया, है ना। तो poverty and un British rule in India में इन्होंने ड्रेन ऑफ वेल्थ का सिद्धांत दिया, कैसे भारत के धन का पलायन ब्रिटेन की ओर हो रहा है, नहीं। और इस मुद्दे पे इन्होंने बात की <clears throat> क्या भारतीय प्रोडक्ट की खरीदारी सस्ते दर पर, नहीं। साथ ही साथ साम्राज्यवादी विस्तार के मुद्दे पे जो सेना का इस्तेमाल हो रहा था, सैन्य खर्च हो रहा था, उसका दबाव भी किस पे था? भारत पे था। अधिकारियों का वेतन, पेंशन, भत्ता इत्यादि के माध्यम से भी क्या था, धन का निर्गमन हो रहा था, कहां? ब्रिटेन की ओर, है ना। या फिर विदेशी ऋण और उसके ब्याज के एवज में जो धन जा रहा था, ऐसे तमाम चीजों के बारे में इन्होंने बताया कैसे भारत दिन प्रतिदिन कंगाल बनता जा रहा है, कैसे ब्रिटेन दिन प्रतिदिन अमीर बनता जा रहा है। यही फर्स्ट व्यक्ति थे जिसने पर कैपिटा इनकम की गणना की और बताया कि तत्कालीन दौर में भारत का प्रति व्यक्ति आय कितना था, बीस रुपया था, ठीक है। इसलिए आप देखेंगे कई बार question poverty and un British rule in India से क्वेश्चन पूछता है, या इंग्लैंड डेब्ट टू इंडिया ये किसकी रचना है, क्वेश्चन पूछता है, ठीक है। ये तो हुई बात पर्सनालिटी की, जहां से आपका क्वेश्चन बनता है।
अब एक चीज ध्यान रखिएगा, जब भी आप इतिहास पढ़े, चाहे वो एंशिएंट हो, मेडिएवल हो या मॉडर्न हो, एक चीज ध्यान रखिएगा, कंसेप्ट के स्तर पे पढ़िएगा, इंफॉर्मेशन आपका मिस नहीं करेगा और आपको याद रहेगा, रटना नहीं पड़ेगा। तब है कि कलम कॉपी के साथ बैठिए, जरूरत की चीजों को लिखिए और फिर उसको अगर हो सके तो किसी भी किताब से पढ़िए, चाहे वो स्पेक्ट्रम हो, चाहे बिपिन चंद्र की किताब हो या इग्नू का हो, किसी से भी पढ़िए, ये तीनों बहुत बेहतर है। ठीक है, अब देखते क्या है कि भाई इन्हें उदारवादी क्यों कहा गया, क्या वजह है कि इन्हें हम उदारवादी कहते हैं, मॉडरेट कहते हैं, है ना। उदारवादी इसलिए कहते हैं कि इनके नेतृत्व का दृष्टिकोण क्या है, इनके नेतृत्व के दृष्टिकोण में उदारता उदारता है। इनके आंदोलन का तरीका, आंदोलन का कार्यक्रम, इनका लक्ष्य, इसमें क्या है, उदारता है। कैसे कह सकते हैं? ये कोई अकस्मात परिवर्तन नहीं चाहते थे, ये ब्रिटिश सत्ता के अगेंस्ट कोई बड़ा आंदोलन या क्रांति के पक्षधर नहीं थे, ये क्रमिक संवैधानिक सुधार के पक्षधर थे। यानी ब्रिटिश व्यवस्था के अंतर्गत ही सुधार हो, इसके पक्षधर है। ये ब्रिटिश भलमनसाहत में विश्वास रखते थे। इन्हें लगता था कि ब्रिटिश भले लोग हैं, हम अपनी समस्याओं को उनके सामने रखेंगे, हमारी समस्याओं से वाकिफ होंगे तो आज न कल हमारी समस्याओं का समाधान होगा। ठीक है, ब्रिटिश शिक्षा प्रणाली, ब्रिटिश न्याय व्यवस्था पे भी इनका भरोसा था। ये ब्रिटिश व्यवस्था को ईश्वरीय then मानते थे और ये मानते थे कि भारत का डेवलपमेंट इसी में निधि निहित है, ब्रिटिश पूंजीवादी मॉडल के तहत ही भारत का डेवलपमेंट होगा, ऐसा इनका मानना था। जबकि ये जानते थे कि धन का पलायन हो रहा है, इसके बावजूद ब्रिटिश पूंजीवादी मॉडल पे इनको विश्वास था। यही वजह है कि इन्हें हम क्या कहते हैं, इन्हें हम उदारवादी कहते हैं। कोई दिक्कत नहीं है। और तब आप आगे पढ़ते होंगे कि इनके कार्य करने की का तरीका, इनकी जो रणनीति थी, ये एक नया गुट जो नवीन युवा पीढ़ी था कांग्रेस में, उसे पसंद नहीं था। उन लोगों ने इनका उपहास उड़ाना शुरू कर दिया। इनके अगेंस्ट एक नए दल का क्या किया, गठन कर लिया। क्या कहलाया, उग्रवादी कहलाया, है ना, एक्सट्रीमिस्ट कहलाया। अब अगर देखें आगे तो आगे आपका टॉपिक बनता है, आखिर इनका उद्देश्य क्या था। ये उदारवादी फेज के जो लीडर थे, इनका क्या उद्देश्य था? इनका उद्देश्य क्या था? राजनैतिक जागरूकता, यानी ये कांग्रेस मंच के जरिए राजनैतिक स्तर पे जन जागृति लाना चाहते थे, राष्ट्रीय भावना का प्रचार प्रसार कर राष्ट्रीय एकता को स्थापित करना चाहते थे, है ना। इनका उद्देश्य क्या था? इनका उद्देश्य था कांग्रेस अधिवेशन के माध्यम से अलग अलग क्षेत्र में जन जागृति लाना। उद्देश्य था अलग अलग क्षेत्र से कुशल नेतृत्व की तलाश करना। इनका क्या था? रणनीति था। इनका उद्देश्य क्या था? भारत की आर्थिक बदहाली का राज खोलना, लोगों को बताना कि कैसे भारत दरिद्र हो रहा है, कैसे भारत निर्धनता का शिकार हो रहा है, क्या है ब्रिटिश पॉलिसी। यही इनका क्या था? उद्देश्य था। तब आगे देखें अगर, तब टॉपिक बनता है कि आखिर ये उदारवादियों के कार्य करने का तरीका क्या था? क्योंकि इसी स्तर पे ये उदारवादी जाने जा रहे हैं। इनका उद्देश्य था ब्रिटिश सरकार के सम्मुख या ब्रिटेन में ब्रिटेन के सरकार के सम्मुख अर्जी देना, आवेदन, प्रतिवेदन, प्रार्थना, याचना, इनका उद्देश्य था। सॉरी, इनके कार्य करने का तरीका था। या इनका तरीका क्या था? वार्षिक अधिवेशनों में अपनी डिमांड को उठाना, अपने प्रस्ताव को रखना, ठीक है। इनका जो कार्य करने का तरीका था वो क्या था? संवैधानिक दायरे में रहकर सभा या प्रदर्शन का आयोजन करना। कोई बड़ा आंदोलन, जन आंदोलन करना इनका कार्य करने का तरीका नहीं था, बल्कि याचना, प्रार्थना, आवेदन, प्रतिवेदन, यही इनके कार्य करने का तरीका था। चूंकि ब्रिटिश भलमनसाहत पे विश्वास था, उन्हें लगता था कि आज न कल ब्रिटिश हमारी समस्याओं को समझेंगे और समस्याओं को समझने के बाद उसका समाधान देंगे। यानी इन्हें यह विश्वास था कि आज न कल ब्रिटिश हमें हमारी सत्ता सौंप देंगे, ठीक है। यही इनका क्या था, कार्य करने का तरीका था। तो फिर इनकी मांगे क्या थी? ब्रिटिश सरकार के सम्मुख इन्होंने क्या डिमांड पेश किया? क्या सरकार ने इनकी बात को मानी या नहीं? <clears throat> ये सेवा का भारतीयकरण चाहते थे। ये चाहते थे कि civil services examination Bharat Britain में एक साथ हो, न्यूनतम उम्र सीमा को क्या किया जाए, बढ़ाया जाए, ताकि ज्यादा से ज्यादा भारतीय सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन में उत्तीर्ण हो, सिविल सर्वेंट बने। चूंकि उन्हें मालूम था कि अगर ऐसे आधिकारिक पद पर भारतीय आएंगे तो भारतीयों के प्रति संवेदना होगी, वो भारत से धन निर्गमन को रोकने का काम करेंगे। <clears throat> इसलिए चाहते थे कि सेवा का भारतीयकरण हो। ये डिमांड करते थे भारत सचिव उनके काउंसिल में भारतीयों के प्रतिनिधित्व को बढ़ाया जाए, गवर्नर जनरल के एग्जीक्यूटिव काउंसिल, गवर्नर जनरल की लेजिस्लेटिव असेंबली में, जहां पहले गैर सरकारियों की संख्या ही नहीं थी, वो इसका विस्तार चाहते थे, भारतीयों को प्रतिनिधित्व मिले। शासन भले ब्रिटिश का हो, व्यवस्था ब्रिटिश का हो, लेकिन उसमें भारतीयों को भागीदारी मिले, यानी प्रशासनिक व्यवस्था में सुधार हो। ये क्या था, इनका डिमांड था। इनका डिमांड था क्या, आर्म्स एक्ट को समाप्त कर दिया जाए। इनका डिमांड था नमक कर को समाप्त कर दिया जाए। इनका डिमांड था भू राजस्व में नरमी बरती जाए, भू राजस्व को कम किया जाए, सैन्य खर्च में कटौती हो, चूंकि साम्राज्यिक विस्तार में या फिर आप कह सकते हैं सीमावर्ती क्षेत्र में सतत संघर्ष चल रहा था, ब्रिटिश काल में भारतीय सैनिकों का इस्तेमाल था और संघर्ष का जो आर्थिक बोझ था वो भारत पर था। ये चाहते थे कि उसमें पचास परसेंट ब्रिटेन भी निवेश करे या क्या हो, सैन्य खर्च में कटौती हो, इनका डिमांड था। ठीक है, इनका डिमांड था कार्यपालिका न्यायपालिका का पृथक्करण नहीं, इनका डिमांड था कि आर्थिक दोहन को रोका जाए, आर्थिक दोहन को समाप्त किया जाए। तमाम डिमांड्स इनके पॉजिटिव थे।
यानी सरकार के सम्मुख इन्होंने जो डिमांड प्रस्तुत किया वो सारे के सारे पॉजिटिव थे, लेकिन ब्रिटिश सरकार ने इनकी एक बात भी नहीं मानी। यही वजह था कि इनके ही गुट में कुछ लोगों को यह लगने लगा कि इनके कार्य करने का तरीका पॉजिटिव नहीं है, इनके काम करने के तरीके को भिक्षाटन की संज्ञा दे, और एक नया गुट क्रिएट हो गया, क्या कहलाए, उग्रवादी कहलाए। यानी डिमांड के प्रति सरकार बिल्कुल उदासीन रही। आप समझ सकते हैं कि आयकर जिसे बंद कर दिया गया था, जस्ट आप देखते क्या है, अठासी छियासी अठासी में पुनः आरोपित कर दिया गया, ठीक है, या नमक कर को और क्या किया गया, बढ़ा दिया गया। इनके किसी भी डिमांड को पूरा नहीं किया गया। तब यह प्रश्न बनता है क्या कि भाई उदारवादियों के प्रति सरकार की क्या नीति थी? यानी शुरुआती दौर में जो कांग्रेस स्थापित हुई, चूंकि एक बात तो आप मानते हैं कि यह बात कहा गया भाई कि कांग्रेस डफरिन की दिमागी उपज थी, ह्यूम और डफरिन दोनों ने मिलकर इस संस्था को क्या किया, ऑर्गेनाइज किया, स्थापित किया। तो फिर सरकार की क्या पॉलिसी थी? अगर आप देखें सरकार की पॉलिसी या सरकार की नीति उदारवादियों के प्रति, तो प्रारंभिक दौर में उपहासपूर्ण रहा। इसलिए कि आप देखते होंगे कि डफरिन जो तत्कालीन दौर का वायसराय था जब कांग्रेस स्थापित हुआ था, उसने क्या कहा कि कांग्रेस अति लघु अल्पमत का प्रतिनिधित्व करती है, इसमें विभिन्न वर्गों की भागीदारी नहीं है, भारत के एक छोटे से समूह की भागीदारी है, यह अखिल भारतीय स्तर पे लोगों का प्रतिनिधित्व नहीं करती। ये कहता क्या है, छुट्टियों का मनोरंजन है, इनका तीन दिनों का अधिवेशन क्या है, छुट्टियों का मनोरंजन है। अठारह सौ अट्ठासी में उसने नियम बनाया कि कोई भी ब्रिटिश अधिकारी कांग्रेस के अधिवेशन में भाग नहीं लेगा। यानी कहने का मतलब है कि शुरुआती दौर में डफरिन के तमाम स्टेटमेंट को देखें तो यह लगता है कि डफरिन क्या रहा, बिल्कुल उपहासपूर्ण बात ही करता रहा। और जस्ट कुछ दिनों बाद आप देख लीजिए तो ब्रिटिश नीति प्रतिक्रियावादी हो गई, ब्रिटिश नीति प्रतिक्रियावादी हो गई। आप मुख्य रूप से भूमिका किसकी देख सकते हैं, करजन की देख सकते हैं। अरे करजन ने क्या किया, करजन ने बंगाल का विभाजन कर दिया। चूंकि तत्कालीन दौर में उसे यह लगता था कि बंगाल के पढ़े लिखे बाबू यही राष्ट्रवादी भावना का प्रचार प्रसार करते हैं, है ना। उसे यह लगा कि भारत के बढ़ते राष्ट्रवादी प्रवृत्ति को क्या किया जाए, कमजोर किया जाए, और इसी नीयत के साथ उसने क्या किया, बंगाल के विभाजन का क्रियान्वयन कर दिया, है ना। बंगाल को दो पार्ट में डिवाइड कर दिया और यह कोशिश किया कि दोनों ही बंगाल में बंगाली क्या हो जाए, अल्पसंख्यक हो जाए। यह क्या था, ब्रिटिश प्रतिक्रियावादी नीति थी। यह प्रतिक्रियावादी नीति ही थी कि ब्रिटिश शाह पर मुस्लिम लीग की स्थापना हुई, नहीं। और याद कीजिए कि मुस्लिम लीग कांग्रेस के आंदोलन का विरोध कर रही थी। यह क्या था, एक प्रकार से फूट डालो और राज करो की नीति को अमली जामा पहनाने की बात थी, जो उन्नीस सौ पांच में आपको देखने को मिल रहा है, उन्नीस सौ तीन से उन्नीस सौ पांच के बीच। और यह भी आपने सुना होगा कि सैयद अहमद खां और राजा शिव प्रसाद को उकसाया गया कांग्रेस विरोधी आंदोलन के लिए।
इसका मतलब है कि बाद के दौर में देखते क्या है कि ब्रिटिश नीति क्या हो गई, प्रतिक्रियावादी हो गई। बढ़ते राष्ट्रवाद के प्रभाव को कैसे रोका जाए, फूट डालो और राज करो की नीति को कैसे स्थापित कर दिया जाए, यानी ब्रिटिश नीति पॉजिटिव नहीं रही। तब आगे हम देखते क्या है कि कई ऐसे इतिहासकार हैं या तत्कालीन दौर के कई ऐसे राष्ट्रवादी नेता हैं जो कांग्रेस के लिमिटेशन की बात करते हैं, और तब यह लगता है कि उदारवादी चरण बिल्कुल फेल्योर रहा, क्योंकि इनकी किसी भी डिमांड को माना ही नहीं गया, इनकी कोई खास उपलब्धि रही ही नहीं। ऐसा इसलिए लगता है कि इन पे कई प्रकार के आरोप लगते रहे। एग्जाम्पल के तौर पे अगर देखा जाए तो क्या, तो कांग्रेस का भौगोलिक, सामाजिक और धार्मिक आधार जो था संकीर्ण था, संकुचित था। कैसे? चूंकि तत्कालीन दौर में अगर देखें कांग्रेस के जितने भी अधिवेशन हो रहे थे उस अधिवेशन में हिंदुओं की तादाद बहुत ज्यादा थी, मुसलमानों की तादाद काफी कम। अधिवेशन में आने वाले अगर आप हिंदू को देखें तो उसमें भी सवर्ण ज्यादा दिख रहे थे। किसानों की भूमिका बिल्कुल नहीं के बराबर, किसानों का कोई प्रतिनिधित्व उपस्थित ही नहीं हो रहा था। ये मानते भी थे कि तत्कालीन दौर में किसान अभी वो राष्ट्रवादी आंदोलन में शामिल होने के लायक ही नहीं है। तो वैसी स्थिति में इनका सामाजिक आधार क्या था? बिल्कुल कमजोर था। अब आप सोचिए कि जिसका सामाजिक आधार ही ऑर्गेनाइजेशन का कमजोर हो, क्या राष्ट्रवादी स्तर पर किसी बहुत बड़े आंदोलन का आगाज कर सकता है? नहीं कर सकता। क्या ब्रिटिश सरकार दबाव में आएगी? नहीं आएगी। इनका भौगोलिक आधार कमजोर था। भौगोलिक आधार कमजोर था चूंकि इनकी एक्टिविटी कांग्रेस में आने वाले प्रतिनिधियों को अगर आप देखें तो आपको बंगाल प्रेसिडेंसी यानी कलकत्ता, बंबई और मद्रास के लोग दिखाई देते हैं। यानी इसका चरित्र क्या था? मध्यम वर्गीय था। उच्च वर्गीय, मध्यम वर्गीय लोग, पढ़े लिखे, पेशेवर समूह, व्यापारी, बैंकर या आप कह सकते हैं क्या पत्रकार, वकील, यही मुख्य रूप से शिरकत करते थे अधिवेशनों में। इसका मतलब क्या है? इनका सामाजिक आधार भी कमजोर था, इनका भौगोलिक आधार भी कमजोर था और अधिकांश संख्या में उपस्थिति हिंदुओं की थी, गैर हिंदुओं की उपस्थिति काफी कम थी। मतलब स्पष्ट है कि इनका सामाजिक और धार्मिक और भौगोलिक आधार क्या था? संकुचित था, कमजोर था। ठीक है। दूसरा, इनके जो अनुनय विनय की नीति थी इसे भी आंशिक सफलता मिली। इसे कई राष्ट्रवादियों ने भिक्षाटन की संज्ञा दी है ना। साथ ही साथ अगर आप देखें तो इनका अधिवेशन तीन दिनों का अधिवेशन, जिसे तीन दिनों का तमाशा कहा गया। क्या भाई, ये तीन दिनों का अधिवेशन करते हैं। तीन दिनों के अधिवेशन में ये क्या करते हैं? बहस करते हैं, अपने प्रस्ताव को रखते हैं और तीन दिनों बाद क्या होता है? ऑर्गेनाइजेशन बिखर जाता है, सब अपने अपने काम में लग जाते हैं। कहने का मतलब है जो भी उदारवादी चरण के जितने भी नेता थे इनके लिए राजनीति क्या था? अल्पकालिक पेशा था। यानी ये सीमित समय के लिए राजनीति में अपना टाइम देते थे, अपने अपने पेशे में ये सफल लोग थे।
इनका ये क्या था, पार्ट टाइम जॉब था। तो वैसी स्थिति में राष्ट्रवादी प्रवृत्ति का डेवलपमेंट कितना होता, ब्रिटिश सरकार कहां तक दबाव में आती। यह आरोप कई इतिहासकारों ने लगाया, कई राष्ट्रवादियों ने यह आरोप लगाया, भाई ये बरसाती मेढक की तरह मात्र तीन दिन टर्राते हैं, क्या तीन दिन टर्राने से राष्ट्रवादी प्रवृत्ति का डेवलपमेंट हो जाएगा? अरबिंदो घोष ने अपना pamphlet old new lamp for old में, आप याद कीजिए अरबिंदो घोष का एक पंपलेट है जिसका नाम है न्यू लैंप फॉर ओल्ड। इसमें उन्होंने क्रमबद्ध रूप से उदारवादियों की क्या की, आलोचना की। इनके तीन दिन के अधिवेशन को अरबिंदो घोष ने क्या कहा, ये बुलबुलों से खेल रहे हैं, पक्षी से खेल रहे हैं। ऐसे कई स्तर हैं जहां पे इनकी आलोचना की गई। ठीक है, अगर इनके लिमिटेशन को देखें तो ये ब्रिटिश सरकार को क्या मानते हैं, ईश्वरीय then मानते हैं। ये ब्रिटिश राज के अंतर्गत ही अपना डेवलपमेंट चाहते हैं। भारतीय किसानों में राष्ट्रवादी प्रवृत्ति का डेवलपमेंट हो सकता है, ये विश्वासी नहीं है। ये तमाम इनके क्या थे, लिमिटेशंस थे, इनका क्या था, कमजोर पक्ष था जिसके बारे में आप बात कर सकते हैं। ठीक है, लेकिन इसके बावजूद इनकी उपलब्धियों को नकारा नहीं जा सकता। ऐसी तमाम आलोचनाओं के बावजूद इनकी उपलब्धियों को आप नकार नहीं सकते हैं। क्यों? क्योंकि याद कीजिए कि इन्होंने ही लोकतंत्र और राष्ट्रवाद की भावना को लोकप्रिय बनाया। भले तीन दिन का अधिवेशन हो, लेकिन कुशल नेतृत्व का की तलाश भी थी। साथ ही साथ अलग अलग क्षेत्र में अधिवेशन के जरिए जनजागृति लाने का कार्य किया। कहने का मतलब है कि राष्ट्रवादी भावना को इन्होंने क्या किया, लोकप्रिय बनाने का कार्य किया। दूसरा अगर देखें तो इन्होंने ब्रिटिश साम्राज्यवादी चरित्र को क्या किया, लोगों के सामने रखा। इन्होंने बताया कैसे भारतीयों का आर्थिक दोहन हो रहा है। इन्होंने आर्थिक राष्ट्रवाद की समालोचनात्मक व्याख्या प्रस्तुत की, बताया कैसे दिन प्रतिदिन भारत गरीब बन रहा है और ब्रिटेन कैसे दिन प्रतिदिन क्या बन रहा है, अमीर बन रहा है। ये क्या है, इनकी उपलब्धि है, इनके कार्य करने का ही तरीका है, इनकी रणनीति ही है। एक नए घटक का डेवलपमेंट हुआ जो क्या कहलाया, उग्रवादी कहलाए। यानी वो भी किनकी then, इन्हीं की देन है। ठीक है, या आप कह सकते हैं कि इन्होंने आगे राष्ट्रवादी आंदोलन के लिए क्या किया, एक पृष्ठभूमि का निर्माण कर दिया, एक बैकग्राउंड का निर्माण कर दिया। क्योंकि आगे आप देखते क्या है, जस्ट इनकी प्रतिक्रिया में उग्रवाद का डेवलपमेंट होता है, क्रांतिकारी आतंकवादी आंदोलन का डेवलपमेंट होता है। Then क्रमशः आप देखते हैं लगातार आंदोलन की श्रृंखला चलती है। इसका मतलब है कि इन्होंने राष्ट्रीय आंदोलन के लिए क्या किया, पृष्ठभूमि का निर्माण कर दिया। और चूंकि इन्हें यह लगता था कि अठारह सौ इकसठ के एक्ट में जो भी कुछ सुधार हुआ था वो अपेक्षित सुधार नहीं था। गवर्नर जनरल के एग्जीक्यूटिव काउंसिल में, लेजिस्लेटिव असेंबली में गैर सरकारी सदस्यों की संख्या काफी कम थी।
इनका प्रयास था कि उसमें भारतीयों को प्रतिनिधित्व मिले, और इन्हीं के इस प्रयास के कारण क्या हुआ, अठारह सौ बानवे का इंडिया काउंसिल एक्ट क्या हुआ, पारित हुआ। भले यह भी अपेक्षित रूप से पॉजिटिव नहीं रहा, लेकिन चलिए कुछ ना कुछ तो उनका पॉजिटिव उपलब्धि थी, विशेष रूप से राष्ट्रवादी भावना के प्रचार प्रसार के क्षेत्र में। ठीक है, आर्थिक राष्ट्रवाद की समालोचनात्मक व्याख्या प्रस्तुत की, ब्रिटिश चरित्र को जनता के सामने लाने का कार्य किया, और इन्होंने आगे के आंदोलन के लिए क्या किया, पृष्ठभूमि का निर्माण कर दिया। तो ये आपका क्या है, उदारवादी फेज है। अब आगे जो हम लोग पढ़ेंगे वो क्या पढ़ेंगे, उग्रवादी फेज। ये सिस्टमैटिक चलता रहेगा, लेकिन एक चीज ध्यान रखेंगे कि जब कभी भी पढ़े तो ये ध्यान रखें कि मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से सोच के पढ़ेंगे तो पीटी याद करना आसान होगा। ठीक है, और मैं नेक्स्ट जब टॉपिक पे कल बात करूंगा तो मैं इसकी चर्चा करूंगा कि यहां से अगर मेंस में क्वेश्चन बनेगा तो क्या बनेगा। ठीक है, और तब आगे फिर हम लोग चलेंगे, पीटी और मेंस एकदम साथ साथ चलेगा। और कोशिश कीजिए कलम कॉपी साथ लेकर रखें, पढ़ें, जरूरत की चीजों को लिखें, और कोई ना कोई लिटरेचर, कोई ना कोई बुक का भी सहारा ले, कोई ना कोई एक किताब जिसको पढ़े। इसलिए कि किताब पढ़ना बहुत जरूरी है। किताब पढ़ने की आदत ही अपने आप में बहुत पॉजिटिव है, जो आपको सफलता के करीब ले आ जाती है। ठीक है, thank you.